दर्शकों, आज हम यंत्रों के बारे में बात करेंगे। यंत्र कई तरीके के होते हैं, उनके नाम भी अलग अलग तरीके के हैं। यंत्रों का काफ़ी प्रभाव होता है, ये बहुत ही ज़्यादा प्रभावशाली होते हैं। दर्शकों, यदि आप हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। सबसे पहले बात करते हैं श्री यंत्र की। श्री यंत्र महालक्ष्मी का यंत्र होता है। जिस व्यक्ति को धन की कमी रहती हो या आर्थिक समस्याओं से जूझ रहा हो, उसको श्री यंत्र स्थापित करना चाहिए। कहते हैं कि यंत्रों में सबसे ज़्यादा शक्तिशाली श्री यंत्र ही होता है। इसको स्थापित करने से हम कई तरह की समस्याओं से छुटकारा पा सकते हैं। यह यंत्र व्यक्ति को धनवान बनाता है, धन संबंधी कोई भी समस्या हो उसे दूर करता है। श्री यंत्र एक पवित्र यंत्र है। इसको स्थापित करने से पहले हमें अपने मन और तन दोनों को शुद्ध करना चाहिए। हमें तन की भी शुद्धि करनी है और मन की भी शुद्धि करनी चाहिए। इस मंत्र को स्थापित करना हो तो सुबह उस दिन जल्दी उठकर स्नान आदि करके एक साफ सुथरी चौकी लें, उस पर लाल कपड़ा बिछाएं और उस पर श्री यंत्र को स्थापित करना चाहिए। श्री यंत्र को हमेशा ईशान कोण में स्थापित करें और ध्यान रखें, कोई भी यंत्र को स्थापित करने से पहले चौकी पर लाल कपड़ा बिछाएं जब यंत्र को स्थापित करें। और जब आप यंत्र स्थापित कर रहे हों तो आपका मुख पूर्व दिशा की तरफ या उत्तर दिशा की तरफ होना चाहिए। श्री यंत्र को स्थापित करते समय उसका बीज मंत्र का उच्चारण करें। मंत्र है ओम श्रीम ह्रीम नमः। यदि आप इस मंत्र का जाप करते हैं तो इस आप हर समस्या से निकल सकते हैं। श्री यंत्र दो प्रकार का होता है, एक ऊर्ध्वमुखी एक अधोमुखी। जो पिरामिड के आकार वाला होता है श्री यंत्र, वो सबसे ज़्यादा फायदेमंद होता है। तांबे का भी श्री यंत्र आप स्थापित कर सकते हैं, यह भी बहुत लाभदायक है। जब आप श्री यंत्र को स्थापित करते हैं तो उसकी रोज़ विधि विधान से पूजा करें, नियमित रूप से उसके आगे दीपक जलाएं, दीपक देसी घी का ही जलाएं और उसका मंत्र जाप अवश्य ही करें। मंत्र जाप कम से कम 108 बार करें। श्री यंत्र की स्थापना से बच्चों की पढ़ाई में कोई बाधा नहीं आती। यदि आपके विवाह में कोई अड़चन आ रही हो, विवाह तय नहीं हो पा रहा हो, तो आप श्री यंत्र को स्थापित करें, आपका विवाह शीघ्र हो जाएगा। दाम्पत्य जीवन में यदि कोई अनबन चल रही हो तो इस श्री यंत्र की स्थापना से दाम्पत्य जीवन में खुशहाली आती है, व्यापार में सफलता मिलती है। वैसे तो श्री यंत्र को दिवाली के अवसर पर स्थापित करना विशेष फलदायी होता है, लेकिन आप शुक्ल पक्ष की तिथि को सप्तमी तिथि, अष्टमी तिथि, त्रयोदशी तिथि, चतुर्दशी तिथि, पूर्णिमा तिथि या और शुक्रवार के दिन इसको स्थापित करते हैं तो आपको विशेष लाभ मिलेगा। धन्यवाद।